उनतीस मई को वरिष्ठ मंडल सुरक्षा आयुक्त द्वारा सूचना दी गई कि स्थानीय पुलिस थाना जामुल छत्तीसगढ़ पुलिस से ये जानकारी मिली कि जामुल थाना अंतर्गत हाउसिंग बोर्ड में फिरोज खान नामक व्यक्ति अपने परिवार के साथ किराए के मकान में बीते कुछ सालों से रह रहा था, जिसके घर पर रहने के लिए दिल्ली से हसन खान नामक व्यक्ति आया था और फेरी में कपड़े बेचता था। हसन खान ने 24 मई की रात को एक गाय के साथ अप्राकृतिक दुष्कर्म किया है और उसकी हरकत सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई।
सीसीटीवी फुटेज के वायरल होने पर विभिन्न राजनीतिक पार्टियों के कार्यकर्ताओं द्वारा जामुल थाने का घेराव करते हुए हंगामा किया जा रहा है। नगर पुलिस अधीक्षक आईपीएस श्री प्रभात कुमार द्वारा आईपीएफ से मदद मांगते हुए वरिष्ठ मंडल सुरक्षा आयुक्त महोदय को सूचना दी गई कि 29 मई को गाड़ी संख्या बारह दस दो ज्ञानेश्वरी एक्सप्रेस में दुर्ग से भागकर उक्त आरोपी जा रहा है और उसे किसी भी हाल में पकड़ना है। इसकी सूचना देने के साथ साथ प्रभात कुमार भी स्वयं सड़क मार्ग से गोंदिया के लिए रवाना हुए। वरिष्ठ मंडल सुरक्षा आयुक्त महोदय के निर्देशानुसार पोस्ट प्रभारी गोंदिया द्वारा टीम बनाकर उक्त गाड़ी को अच्छे से चेक करने हेतु आदेशित किया गया। इसी क्रम में शाम चार बजे गोंदिया स्टेशन के प्लेटफॉर्म क्रमांक तीन पर आने के उपरांत तत्काल कार्रवाई करते हुए आरपीएफ उप निरीक्षक CKP Tembhurnikar, HC Rajesh Kumar, CT Vivek Kanojia, CT Vijay Vithole, CT TNS Chauhan, HC S K Niware, CT Ravindra Savarkar द्वारा गाड़ी के सभी डिब्बों को एक साथ चेक करते हुए सामने के जनरल कोच से उक्त आरोपी को हुलिया एवं पोस्ट प्रभारी द्वारा शेयर की गई फोटो के आधार पर पकड़कर उतारा गया व आरपीएफ पोस्ट गोंदिया लाया गया। कुछ समय पश्चात नगर पुलिस अधीक्षक प्रभात कुमार अपनी टीम के साथ आरपीएफ पोस्ट गोंदिया पहुंचे, जिन्होंने पुष्टि करने के उपरांत उक्त दुष्कर्म करने वाले आरोपी नाम हसन खान को आरपीएफ से अपने कब्जे में लिया और अपने साथ लेकर दुर्ग के लिए रवाना हुए। इस संबंध में नगर पुलिस अधीक्षक दुर्ग सहित उक्त पुलिस बल ने मंडल सुरक्षा आयुक्त महोदय व आरपीएफ गोंदिया की टीम के सराहनीय कार्य हेतु आभार व्यक्त किया। INBCN News के लिए गोंदिया से अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।